वंदे मातरम। आज हम देखेंगे अध्याय दो दशमलव एक, जगत प्रतिष्ठा। अध्याय दो में जगत मोनेरा का वर्णन किया गया था, जिसमें जीवाणुओं को रखा गया है। अब हम अगला अगला जगत देखेंगे, जगत प्रतिष्ठा। हम ये जानते हैं कि विटकर ने पांच जगत दिया था, जिसमें पहला जगत था मोनेरा जगत, फिर था जगत प्रतिष्ठा, जगत फंजाई जिसमें कवक आते हैं, उसके बाद था जगत प्लांटी जिसमें प्लांट्स आते हैं, पादप को रखा गया है, और लास्ट था जगत एनिमेलिया। तो इस प्रकार से पांच जगत का वर्गीकरण किया है आर एच विटकर ने। तो पहला जगत था जगत मुनेरा, जिसमें जीवाणुओं को रखा गया था, और ये जीवाणु क्या थे, एक कोशिकी थे और प्रोकैरियोटिक्स थे। अब हम यदि दूसरे जगत को देखेंगे, जगत प्रोटिस्टा, तो इसमें क्या होता है कि इसमें केंद्रक विकसित हो जाते हैं, इसीलिए यह एक कोशिकी तो होते हैं, लेकिन साथ में क्या रहेंगे, अब प्रोकैरियोटिक्स ना होकर यूकैरियोटिक्स हो जाते हैं। तो इसमें कैरेक्टर में हम लिख सकते हैं, लक्षण में इसका लक्षण क्या लिखेंगे कि जो जगत प्रोटिस्टा के जो जीव होते हैं, है ना, और इस जगत में जो जीव को रखा गया है उन जीवों को प्रोटिस्ट जीव कहा जाता है। तो इसमें क्या होते हैं कि इस जगत के जीव क्या होंगे, यूकैरियोटिक्स होते हैं, यूकैरियोटिक्स होते हैं। और क्या होंगे, बहुकोशिकीय, सॉरी इसमें भी एक कोशिकीय ही रहेंगे। जगत मोनेरा भी एक कोशिकीय था, लेकिन वह प्रोकैरियोटिक्स था। यहाँ पर अंतर सिर्फ इतना है कि प्रोटिस्टा के जो जीव हैं वह यूकैरियोटिक्स होते हैं। तो और क्या है, यह एक कोशिकीय होते हैं, कोशिका भित्ति पाई जाती है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं सेल वॉल प्रेजेंट, कोशिका भित्ति पाई जाती है। और क्या पाई जाती है भाई इसमें, अब यूकैरियोटिक्स है तो यहाँ पर न्यूक्लियस भी प्रेजेंट रहेगा, है ना। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे न्यूक्लियस प्रेजेंट। प्रोटिस्टा जगत से ही जीवों में न्यूक्लियस उपस्थित हो जाते हैं, इससे पहले तक न्यूक्लियस नहीं पाया जा रहा था, इसीलिए जीवों को प्रोकैरियोटिक्स कहा जा रहा था। अगला लक्षण हम लिख सकते हैं कि इनमें सेल आर्गन प्रेजेंट होंगे। सेल आर्गन प्रेजेंट मतलब कोशिका के अंदर में जो कोशिकांग पाए जाते हैं, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसको शॉर्ट में ई आर कहा जाता है। और क्या पाया जाएगा यहाँ पर? गोल्जी बॉडी, जिसको जी बी कहा जाता है, गोल्जी बॉडी। और क्या पाया जाएगा यहाँ पर? तो इस तरीका से जो जो आर्गन्स पाए जाते हैं, है ना, सेल आर्गन्स मतलब जो कोशिका के अंदर में कोशिकांग पाए जाते हैं, तो mitochondria, Golgi body, endoplasmic reticulum, ribosome, ये सभी क्या होगा यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं इस तरीके से। फिर अगला हो जाएगा कि इसमें प्रचलन अंग पाया जाता है। प्रचलन अंग, जगत प्रोटिस्टा के जीवों में क्या पाया जाएगा? प्रचलन अंग पाया जाएगा। तो कौन-कौन से प्रचलन अंग पाए जाते हैं? तो जगत प्रोटिस्टा के अंतर्गत फ्लैजिला, जिसको कशाभिका कहा जाता है, सिलिया, जिसको पक्षाभ कहा जाता है, और क्या पाया जाता है? सीडोपोडिया, जिसको हिंदी में कूटपाद कहा जाता है। तो ये सभी चीज़ें जगत प्रोटिस्टा के जीवों में प्रेजेंट होती है, है ना। ये जो है वह जगत प्रोटिस्टा के जीव यानी कि प्रोटिस्ट में के प्रचलन में यह मदद करते हैं, उनको एक स्थान से दूसरे स्थान जाने में ये जो अंग है वह मदद करते हैं। अगला कैरेक्टर हम लिख सकते हैं कि जगत प्रोटिस्टा के जो जीव हैं वह स्वपोषी होते हैं, विषमपोषी भी हो सकते हैं और मृतोपजीवी भी हो सकते हैं। तो इस प्रकार से उनमें पोषण की क्रिया होती है। इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं कि जगत प्रोटिस्टा के अंतर्गत कौन-कौन से जीव आते हैं। तो अमीबा, अमीबा आप सभी जानते ही हैं, है ना, सूक्ष्म जीव है यह। तो अमीबा जगत प्रोटिस्टा के अंतर्गत आते हैं। पैरामीशियम, पैरामीशियम, यूग्लीना, एंटअमीबा हिस्टोलिटिका, ये क्या करता है, मनुष्यों के आंत में उपस्थित होता है और जो पेचिस वगैरह होता है, है ना, या दस्त वगैरह होते हैं तो एंटअमीबा हिस्टोलिटिका की ही वजह से होता है। और एक है क्लेमाइडोमोनास, क्लेमाइडोमोनास। तो इस तरीका से ये प्रोटिस्ट जीव हैं जो जगत प्रोटिस्टा के अंतर्गत पाए जाते हैं। जगत प्रोटिस्टा को वर्गीकरण का कूड़ादान कहा जाता है। क्या बोला जाता है इसको? वर्गीकरण का कूड़ादान भी कहा जाता है। तो आप यहाँ पर एक नोट करके ऐसे लिख लीजिएगा कि वर्गीकरण का कूड़ादान किसको बोला जाता है? जगत प्रोटिस्टा को। क्यों कहा जाता है? क्योंकि जगत प्रोटिस्टा में विभिन्न प्रकार के जीवों को रखा गया है, है ना। इसीलिए जिस प्रकार से कूड़ेदान में अलग-अलग प्रकार की चीज़ें, है ना, जिसको हम कचरा कहते हैं, तो अलग-अलग प्रकार की चीज़ें वहाँ पर मिलकर क्या होती है, कचरा बन जाती है। उसी प्रकार से जब वर्गीकरण किया गया तो जितने भी भिन्न प्रकार के जीव थे उन सभी को किस में रख दिया गया, जगत प्रोटिस्टा में रख दिया गया। इसीलिए इस जगत को वर्गीकरण का कूड़ादान कहा जाता है। अब हम देखते हैं कि जो ये युगलिना है, है ना, तो युगलिना क्या होता है कि इसमें क्लोरोफिल वर्णक पाए जाते हैं। तो जब प्रकाश की उपस्थिति में, है ना, ये क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अपना भोजन बना लेते हैं। लेकिन अंधेरे में क्या करते हैं, यह परजीवी के रूप में, है ना, दूसरे जीवों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। तो युगलिना में इस प्रकार का लक्षण पाया जाता है कि यह प्रकाश की उपस्थिति में पादप के समान और अंधेरे में जीवों के समान या जंतु के समान, दोनों के समान यह क्रिया करते हैं। इसीलिए युगलिना को, युगलिना जो क्या करता है, पादप और जंतु दोनों के समान व्यवहार करता है, तो इसीलिए इसे पादप व जंतु के बीच का संयोजक कड़ी कहा जाता है। कनेक्ट तो युगलिना को पादप व जंतु के बीच का संयोजक कड़ी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यह प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करके पादप के समान स्वपोषी हो जाते हैं और अंधेरे में जंतुओं के समान विषमपोषी हो जाते हैं। और जो यह क्लेमाइडोमोनास है, है ना, ये क्या होते हैं, स्वपोषी होते हैं। ये क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। तो इस प्रकार से प्रोटिस्टा जगत के जीव स्वपोषी भी हो सकते हैं, विषमपोषी भी हो सकते हैं और मृतोपजीवी भी हो सकते हैं। तो इसका हम एक स्ट्रक्चर यदि देखते हैं तो वह इस प्रकार से, जैसे कि क्या है, ये स्ट्रक्चर है। तो जो जगत प्रोटिस्टा के जो जीव हैं उसमें क्या पाया जाता है, सुविकसित केंद्रक पाया जाता है और इसके चारों ओर क्या रहेगा, मेम्ब्रेन होते हैं। अब केंद्रक है तो केंद्रक झिल्ली भी पाया जाएगा। और क्या होते हैं, गोल्जी बॉडी पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाएगा। ये ये क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया है, माइटोकॉन्ड्रिया। और क्या पाया जाएगा, राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं।
राइबोसोम उपस्थित होता है। और इसमें क्या पाया जाएगा? यदि यह प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कर रहे हैं, यदि यह स्वपोषी हैं, तो इसमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, जिसमें क्लोरोफिल उपस्थित होते हैं, जो प्रकाश की की मदद से स्वयं को भोजन बनाते हैं। ये क्या है? न्यूक्लियस। और इसके चारों ओर क्या पाया जाता है? Nucleus membrane. और ये जो बाहरी दिख रहा है, है ना, ये क्या है? Cell membrane. और इसमें कोशिका भित्ति भी उपस्थित होती है, मतलब इसमें क्या पाया जाएगा? चारों ओर सेल वॉल प्रेजेंट होता है। तो इस तरीका से जो प्रोटिस्टा जगत के जीव हैं उनमें इस प्रकार की संरचनाएं पाई जाती हैं। कोशिका भित्ति उपस्थित होता है, कोशिका भित्ति के अंदर कोशिका झिल्ली पाई जाती है जिसके अंदर में विभिन्न प्रकार के कोशिकांग उपस्थित होते हैं, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, क्लोरोप्लास्ट, न्यूक्लियस और न्यूक्लियस मेम्ब्रेन। तो इस तरीका से यह क्या है? प्रोटिस्ट जीव है। और इसमें प्रचलन अंग भी पाए जाते हैं, जैसे अमीबा में क्या पाया जाएगा? सीडोपोडिया पाया जाता है ना, कूटपाद पाए जाते हैं, झूठे पैर जिसको बोला जाता है। सीलिया पैरामीशियम में सीलिया प्रेजेंट होते हैं, है ना, यह रोम के समान चारों तरफ पैरामीशियम के होते हैं जो इनको प्रचलन में मदद करते हैं। उसी प्रकार से फ्लैजिला, फ्लैजिला जो है वह कशाभिका होती है जो कि यूग्लीना में पाया जाता है। तो इस तरीका से था यह प्रोटिस्ट जीव का संरचना। अब हम देखेंगे प्रोटिस्टा जगत के जीव जो हैं उनमें प्रचलन किस प्रकार से होता है। अब अगला टॉपिक देखेंगे हम कि प्रोटिस्टा जगत में प्रचलन किस प्रकार से होता है। तो अभी बताया गया है कि प्रोटिस्टा जगत के जो जीव होते हैं उनमें प्रचलन के लिए विशिष्ट अंग पाए जाते हैं, उसी को बोला जाता है प्रचलन अंग। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि प्रचलन के लिए, प्रचलन का मतलब है कि जीवों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर गति करने के लिए विशिष्ट अंग पाए जाते हैं, है ना। जीवों में क्या पाए जाते हैं? प्रचलन के लिए विशिष्ट अंग पाए जाते हैं, जिसे प्रचलन अंग कहा जाता है।
तो इसके अंतर्गत निम्न अंग होते हैं, जैसे कि पहला अंग हम देखेंगे सिलिया। पहला अंग क्या देखेंगे? सिलिया, जिसको हिंदी में बोला जाता है पक्षम। सिलिया क्या है? एक रोम के समान संरचना होती है। तो सिलिया किसमें पाया जाता है? तो हम यहाँ पर एग्जाम्पल में लिख लेंगे पैरामीशियम में। पैरामीशियम, पैरामीशियम जो है वह एक चप्पल के आकृति का जीव होता है जो इस प्रकार से दिखाई देता है। तो इसके चारों ओर क्या पाया जाता है? इस तरीके से सिलिया उपस्थित होते हैं। इनकी संख्याएं बहुत होती हैं, है ना। और ये क्या है? उसके आर्गन्स है पैरामीशियम के। तो इस प्रकार से उसके शरीर के चारों ओर क्या पाया जाता है? सिलिया प्रेजेंट होता है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि प्रोटिस्ट जीवों के शरीर पर उनके बाहरी सतह पर पतली रोम के समान संरचना पाई जाती है। तो इस प्रकार से प्रोटिस्ट जीवों के शरीर पर बाहरी सतह पर पतले रोम के समान संरचना पाई जाती है। ये जो दिख रहा है यही पतले रोम के समान संरचना है जिसको सिलिया कहा जाता है। ये जो सिलिया है वह यहाँ पर क्या भरा होता है? जीव द्रव्य भरे होते हैं, है ना, जिसको साइटोप्लाज्म कहा जाता है। तो साइटोप्लाज्म के बेसल बॉडी से यह निकलता है। सिलिया कहाँ से निकलता है? तो जो ये साइटोप्लाज्म होता है तो उसका ये बेसल बॉडी होता है, उसको आधार प्रदान करता है। तो यहीं से सिलिया निकले होते हैं। प्रचलन के समय सिलिया क्या करते हैं? मूवमेंट्स करते हैं, है ना, मूवमेंट्स करते हैं, जिसकी वजह से जो पैरामीशियम है वह एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं या आगे बढ़ते हैं। तो इसमें दो प्रकार का स्ट्रोक बनता है। तो जब पैरामीशियम क्या करते हैं? मूवमेंट्स करते हैं। तो जब इनके सिलिया जो हैं वह मूवमेंट करते हैं, है ना, तो इनमें दो स्ट्रोक बनता है। सिलिया की जो गति होती है उसमें दो स्ट्रोक बनता है। पहला होता है पावर स्ट्रोक, पहले को क्या बोलते हैं? पावर स्ट्रोक कहा जाता है। और दूसरा होता है रिकवरी स्ट्रोक। तो सिलिया में क्या होता है कि जब पावर स्ट्रोक होता है तो सिलिया क्या करते हैं? आगे की ओर गति करते हैं। इसको हम एक चित्र के द्वारा समझ सकते हैं कि जिस प्रकार से क्या है, ये बेसल बॉडी है, तो जो सिलिया है वह क्या करेंगे? आगे की ओर गति करेंगे। तो इस प्रकार से उनकी रचना दिखाई देगी।
इस तरीके से, है ना? तो सिलिया क्या करेंगे? पावर मतलब पूरे पावर के साथ वो पहले क्या करेंगे? आगे की ओर जाएँगे। तो आगे की ओर जा रहे हैं मतलब यहाँ पर इस तरीके से निशान लगा देंगे हम, है ना? तो एक दो, तीन, ऐसे करके क्या होते हैं? प्रत्येक सिलिया धीरे से पावर के साथ क्या करते हैं? आगे की ओर अपने सिलिया को मूवमेंट्स करते हैं, जिसकी वजह से पैरामीशियम क्या होते हैं? आगे खसकते हैं। जैसे ही वो आगे खसकते हैं, उसके बाद इसमें क्या होता है? फिर वो अपने पुरानी स्थिति में आएगा, उसके बाद फिर से वह आगे की ओर बढ़ेगा, फिर अपनी पुरानी स्थिति में आएगा। तो इस तरीके से पैरामीशियम आगे बढ़ते हैं। तो पहला स्ट्रोक है पावर स्ट्रोक, जिसमें क्या होता है? पावर लगाया जाता है, मतलब इसमें क्या होता है? बल का उपयोग होता है। उसके बाद जब सभी सिलिया क्या होते हैं, इस तरीके से वह जब सामने की ओर आते हैं, फिर उनको पुनः अपनी स्थिति में आना होता है। तो धीरे धीरे वो क्या करते हैं, इस प्रकार से वो धीरे धीरे उठने लगते हैं। ये तो अब ये इधर आए थे, अब ये क्या होंगे, इधर जाने के लिए फिर से उनमें क्या होगा, बल की आवश्यकता पड़ेगी, तो उसको बोला जाता है रिकवरी स्ट्रोक। यहाँ पर क्या होगा कि पैरामीशियम जिस गति पर जाएगा उसके विपरीत यह गति होगा, है ना। जैसे कि पैरामीशियम अगर इधर इधर बढ़ रहे हैं, किधर बढ़ रहे हैं, इधर बढ़ रहे हैं, तो ये जो सिलिया है वह अब पीछे की ओर जाएगा, मतलब उसमें गति होगा। गति होने के बाद फिर से वह क्या होगा, वापस आएगा, मतलब पैरामीशियम की ओर फिर से आएगा। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि जो पावर स्ट्रोक में क्या होता है, विपरीत गति होती है। सिलियाओं में क्या होगा, विपरीत गति होगा। कहने का मतलब है कि पैरामीशियम जिस दिशा पर जाएँगे उसके जस्ट उल्टे दिशा पर सिलिया क्या करेंगे, मूवमेंट्स करेंगे, जिसके कारण से वह पैरामीशियम को आगे की ओर ढकेलते हैं। ढकेलने के पश्चात पुनः अपनी स्थिति में आते हैं सिलिया। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे पुरानी स्थिति में वापस। तो इसको बोला जाता है रिकवरी स्ट्रोक, मतलब पीछे की ओर मुड़े, उसके बाद फिर से वह सामने की ओर आएँगे, तो ऐसे सामने की ओर आ रहे हैं, तो इसको बोलते हैं रिकवरी स्ट्रोक। तो इस प्रकार से सिलिया में दो प्रकार के स्ट्रोक पाया जाता है। तो हम इसको एक डायग्राम से समझते हैं। तो इस तरीके से एक इमेज की सहायता से हम समझ सकते हैं कि जब पैरामीशियम में प्रचलन होता है तो सबसे पहले जब पैरामीशियम क्या करेगा, आगे बढ़ता है। तो आगे बढ़ता है तो उसकी जो सीलियाँ हैं, मतलब पैरामीशियम इधर बढ़ रहे हैं तो उसकी सीलियाँ क्या होगी, उसके विपरीत दिशा में होगी, मतलब यहाँ पर पावर स्ट्रोक का यूज़ हो रहा है। उसके बाद फिर क्या होगा, रिकवरी होगा, मतलब जैसे ही अपनी पुरानी स्थिति में आएगा वो, है ना, तो फिर से सामने हो जाएगा। उसके बाद फिर से पावर स्ट्रोक लगेगा, फिर से क्या होगा, रिकवरी स्ट्रोक होगा। तो इस प्रकार से दो स्ट्रोक की सहायता से पैरामीशियम क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब इसका जो आगे है, है ना, कौन सा अंग बचा, फ्लैजिला प्रचलन अंग और सीडोपोडिया, इसको हम अगले वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद।